हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है हमारी क्लास में। My name is Abhijeet Mishra, I am your G educator और आप देख रहे हैं हमारी क्लास करंट अफेयर शो। ठीक है, तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? चलिए शुरू करते हैं आज का अपना सेशन। तो weekly current affairs में आप लोग का स्वागत है दोस्तों। ठीक है, चलिए सो गाइस हम लोग बात करेंगे पिछले मंथ क्या क्या हमारे पास क्वेश्चंस हैं, सारे क्वेश्चंस की बात करेंगे। काफ़ी डीप में भी क्वेश्चन होंगे, क्वेश्चन सारे होंगे वन लाइनर और स्टेटमेंट वाइज भी होंगे। तो शुरू करते हैं। हाँ चलो, तो पहले गाइस हम बात करेंगे अपने आठ जनवरी। काफ़ी सदियां बीत चुकी हैं इसमें आठ जनवरी में, है ना, काफ़ी सौ साल बीत चुके हैं। आप लोग भी कहाँ याद किए होंगे मेरे ख्याल से, देखते हैं कुछ याद है कि नहीं। हाँ चलिए, तो पहली पहला क्वेश्चन दोस्तों हमारे सामने आएगा, देखिए आप लोग और आंसर दीजिए। क्या दोस्तों हमारा आंसर पूछा गया है कि executive director of the Asian Development Bank कौन बना था, ये आपसे पूछा गया। आंसर हमारा क्या है? ठीक है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन दोस्तों है। यहाँ दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए विकासशील जी, option number A right answer. Rosie B बोल रही हैं, अरे एडीबी पूछ रहे हैं, ADB, option number A Vikassheel is the right answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Next question, who has been appointed as adviser to the executive director ADB? या दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा? देखिए what is right answer. Question number two दोस्तों, या गाइस हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर हो जाएगा Smita Sarangi, option number E is the right answer. ठीक है, question number three, co lending agreement की बात हो रही है with the Satin Credit Care Network Limited. कौन सा बैंक है जिसने बेसिकली सैटिन क्रेडिट केयर से एग्रीमेंट किया को लैंडिंग के लिए, बेसिकली महिलाओं के लिए, महिलाओं को लोन देने के लिए। यहाँ दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा? और हमारा आंसर हो जाएगा option number A Karnataka Bank. Karnataka Bank and Satin Credit Care Network Limited, option number A हमारा सही आंसर। ठीक दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। Chief executive officer of the Indian Olympic Association कौन बना है? CEO of Indian Olympic Association कौन बना है, आपसे पूछा गया, आंसर हमारा क्या होगा? सो गाइस यहाँ हमारा आंसर क्या होगा? यहाँ हमारा आंसर हो जाएगा रघुवर रघुरा, Raghuram Iyer, option number D is the right answer. Raghuram Iyer, option number D दोस्तों हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव पूछा गया आपसे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने 250 मिलियन डॉलर पैसा रेज किया है फ्रॉम द ग्रीन बॉन्ड दोस्तों। ठीक है, और ये बॉन्ड जो होगा ये मैच्योर होगा उनतीस दिसंबर 2026 में गाइस। ठीक है, ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के 10 बिलियन डॉलर का पार्ट है दोस्तों। और क्या बोला गया कि स्टेट बैंक की कौन सी ब्रांच ने इसे इशू किया था, ब्रांच पूछा गया आपसे। आंसर गाइस हमारा क्या होगा? आंसर इज लंदन होगा, option number B is the right answer.
तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की लंदन ब्रांच दोस्तों, हाँ ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं भाई लोग। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन और है आपके लिए, क्वेश्चन थोड़ा लंबा है, देखिए ध्यान से और अपने अपने आंसर कीजिए। वी हैव फोर स्टेटमेंट दोस्तों, आराम से देखिए, मैं साइड हो जा रहा हूँ। Shall communicate a final decision to customer within 20 days of receiving complaint. अच्छा, uh, section 35A of the bank 45, अच्छा उल्टा हो गया ये, ठीक है। अच्छा, सो गाइस यहाँ आंसर हमारा क्या होगा? सो दोस्तों यहाँ पे हमारा आंसर क्या होगा? यहाँ पे हमारा आंसर होगा नन ऑफ दीज होगा दोस्तों, इसमें कोई पॉइंट हमारा सही नहीं है। तो सारे बच्चे लोग ध्यान से एक बार देख लीजिए गलती कहाँ पर हुई है। देखिए दोस्तों, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपने मास्टर डायरेक्शन में क्या बोला, आरबीआई ने अपने मास्टर डायरेक्शन में क्या बोला दोस्तों, कि मतलब जो इंटरनल ऑम्बुड्समैन है उन्हें 30 दिन में, 30 दिन में दोस्तों जब कंप्लेन कोई पब्लिक करता है तो 30 दिन में अपना फाइनल डिसीजन देना होता है दोस्तों। यहाँ क्या लिखा था बेटा, 20 डेज लिखा था, इसलिए गलत हो गया, ठीक है। और क्या बोला गया, the directive by Reserve Bank of India issued in exercise of its power conferred by the section 35A of Banking Regulation Act 1949 and section 45L and N of the RBI Act. दोस्तों यहाँ पे उल्टा एक्ट लिखा गया था, यहाँ पे एक्ट उल्टा हो गया था, ठीक है। फिर बेटा क्या बोला गया था, तीसरा बोला गया था कि जो मतलब बैंक बैंक है तो क्या लिखा है, within 20 days for a final decision दोस्तों, यानी 20 दिन में कंप्लेन आ जानी चाहिए इसके पास, इंटरनल के पास। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ था आपका 30 दिन, ये गलत हो गया। और लास्ट में दोस्तों क्या है, लास्ट में क्या कि जो आपके मतलब ये इंटरनल ऑम्बुड्समैन होते हैं उनका time period not less than 3 year and not maximum 5 year दोस्तों। ये देख लीजिएगा, वहां पे गलत लिखा हुआ था, क्या लिखा हुआ था देखिए, तो not less than 5 year लिखा हुआ है तो गलत हो गया, ठीक। ये न्यूज आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी, तो पीडीएफ में दूंगा टेलीग्राम पर, हाँ फिर से रिवाइज कर लेना एक बार सारे बच्चे लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई लोग और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Question number 7, India Nepal signed a long term power trade agreement दोस्तों, कितने अमाउंट का, कितने वॉट का दोस्तों? तो भारत नेपाल से 10,000 मेगावाट बिजली खरीदेगा हर साल। Option number C is the right answer, ये हम पढ़ा चुके हैं आपको। इलेक्ट्रिक डिप्लोमेसी मैंने इसके बारे में समझाया था आपको दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट, क्या पूछा गया भाई, with Ayodhya Nagar Nigam to enable mobile payment in the city. भाई सिंपल सी बात है, आंसर बेटा क्या है हमारा, Paytm. Option number D is the right answer दोस्तों।
हाइड्रोकार्बन सेक्टर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नाइन, तो हमारे कैबिनेट का अप्रूवल से मिल गया था। आंसर बेटा हमारा क्या होगा? आंसर हमारा होगा Guyana. Option number B is the right answer दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। According to BP statistical review of world energy, India is the world which number of largest energy consumer दोस्तों। तो भारत कौन से नंबर का सबसे बड़ा एनर्जी कंज्यूमर है दोस्तों? तो भारत तीसरे नंबर का है ना, तीसरे नंबर का सबसे बड़ा कंज्यूमर है। Option number C is the right answer. देख लो बेटा ध्यान से, तो India is the world third largest energy consumer, third largest consumer of oil दोस्तों, एंड फोर्थ लार्जेस्ट रिफाइनर भारत जो है। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट क्या, किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है ई आर एन ई टी? ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, full form education and research network of India, E R N E T portal दोस्तों, to offer domain registration and domain name system service for educational institution on the country दोस्तों। तो यहाँ बेटा हमारा आंसर क्या होगा? यहाँ हमारा आंसर हो जाएगा ministry of electronics and IT, option number C. आप लोग कृपया करके ई आर एन ई टी का फुल फॉर्म याद कर लीजिएगा दोस्तों। हाँ, option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं भाई लोग, नेक्स्ट पॉइंट देखिए, पृथ्वी, पृथ्वी विज्ञान, what is the budget of the scheme which span. देखो जब भी कोई स्कीम बेटा पढ़ो, हाँ, तो हमेशा नाम तो पढ़ ही लो उसका दोस्तों, उसका टाइम पीरियड हमेशा पढ़ो दोस्तों, हमेशा। तो टाइम बेटा 21 से 26 लिखा हुआ है, ध्यान देना, ठीक है। आपसे पूछा, पूछा अमाउंट पूछा दोस्तों, तो मोटा मोटा अमाउंट है अड़तालीस सौ करोड़ रुपए, option number D is right answer. ठीक है, मोटा मोटा मैंने क्यों बोला, क्योंकि ये four seven nine seven C R है एग्जैक्टली में दोस्तों। हाँ, तो अमाउंट आपको मालूम चल गया दोस्तों, टाइम पीरियड आपके सामने है दोस्तों, है ना। तो ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों ध्यान से देखना। हाँ, अच्छा, under the which ministry, ministry of earth science, ये सब भी आपको ध्यान देना है दोस्तों। क्वेश्चन यहीं से बनेगा आपका और कहीं से नहीं बनता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई लोग, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, बड़ा अच्छा क्वेश्चन था ये भी दोस्तों। हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पहली बार इंदौर, भोपाल, उदयपुर, इन तीन शहरों को दोस्तों वेटलैंड सिटी एक्रेडिएशन के लिए शामिल किया है। तो किस साल एग्रीमेंट हुआ था, मैं क्वेश्चन पहले पूछ चुका हूं दोस्तों। आंसर हमारा क्या है फिफ्टीन, ऑप्शन नंबर सी। तो आपको शहरों का नाम ध्यान देना है दोस्तों, शहरों का नाम, तीन शहर कौन कौन से वो आपने देख लिया है दोस्तों। हाँ, आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पॉइंट देखिए। तो यहाँ पर हम दीव बीच गेम्स की बात कर रहे हैं दोस्तों। तो इसमें एट स्पोर्ट्स, अच्छा ठीक है, नगोवा बीच दोस्तों, यहीं पे तो इसका आंसर बेटा क्या होगा, देख लीजिए, तीन स्टेटमेंट है दोस्तों। सो यहाँ का आंसर हमारा क्या होगा, आंसर हमारा होगा ओनली ए बी, यानी ए पॉइंट हमारा सही है, बी पॉइंट हमारा सही है, गड़बड़ी सी पॉइंट में। क्यों दोस्तों, देखो यहाँ पे पहली बात देखो भाई, हम दीव बीच गेम्स की बेटा बात कर रहे हैं, ये भारत का पहला गेम है, भारत का पहला मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम है ये, तो ये पहली बार है इसलिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों। हाँ, क्या बोला गया है, 1200 प्लेयर बीस स्टेट, ये पॉइंट तो हमारा ठीक था, ठीक है। इसमें आठ स्पोर्ट्स खेले जाएंगे दोस्तों, आठ स्पोर्ट्स, हाँ, आठ तरह के स्पोर्ट्स, ये पॉइंट पढ़ लीजिएगा। और ये मैच कहां पर होंगे बेटा, तो घोघला बीच है, घोघला बीच वहां पर ये होगा, इसलिए गलत हो गया बेटा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार। तो which university has won the identification and nurturing of budding young talent. दोस्तों आपको याद होगा राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार जो है ये दो कैटेगरी मिलता है। तो पहली कैटेगरी बेटा ये है identification and nurturing, nurturing of budding young talent. तो बेटा इस सेक्टर में, इस कैटेगरी में ये अवार्ड मिला था इसे जैन को मिला था, जैन डीम्ड यूनिवर्सिटी बेंगलुरु दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़िए, दूसरा क्वेश्चन क्या है इसी पे दोस्तों, देखो अब दूसरा कैटेगरी आपसे पूछा गया किसमें दोस्तों, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी पे दोस्तों। ये सिर्फ यही है राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार का। तो दो आपके सेगमेंट दोस्तों होते हैं। दूसरा बेटा मिला था ओडिशा माइनिंग को मिला था ना, option number B is the right answer. तो एक बार ध्यान से देख लीजिएगा, तो दो कैटेगरी में अवार्ड मिलता है, ये सेम अवार्ड मिलता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which scheme won the best innovation award. हाँ, बेस्ट इनोवेशन अवार्ड की दोस्तों बात कर रहे हैं, कहां पे गाइस, तो एक पब्लिक पॉलिसी डाला हुआ था आपका ISB Hyderabad, Indian school of business Hyderabad, यहाँ पे। सो गाइस यहाँ हमारा आंसर क्या होगा, आंसर होगा Svamitva scheme, option number D is the right answer, है ना। तो स्वामित्व स्कीम को मिला है दोस्तों, याद रखेगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट, आपसे क्वेश्चन पूछा गया in which year was the Svamitva scheme launch. तो स्वामित्व स्कीम को किस ईयर में लॉन्च किया गया था, ये क्वेश्चन आपके सामने दोस्तों। आंसर हमारा क्या होगा, सो गाइस यहाँ हमारा आंसर क्या होगा, आंसर हमारा हो जाएगा 2021, ऑप्शन नंबर ए, 21 में ये स्कीम दोस्तों आई थी, ठीक है। तो स्वामित्व स्कीम है दोस्तों, सारे बच्चे भाई लोग पढ़ लेना भाई लोग, हाँ। इसका फुल फॉर्म यहाँ दोस्तों दिया हुआ है, कब लॉन्च हुआ ये स्कीम दोस्तों, किसके अंडर में स्कीम काम करती है, ये सारे पॉइंट यहाँ पर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, और भी पॉइंट यहाँ पे देख लीजिएगा। टोटल बजट आउटले, बजट दोस्तों आपका हो गया और आपका ये हो गया टेन्योर दोस्तों हो गया, मतलब स्वामित्व स्कीम कब से कब चलेगा हमारे देश में। तो मैंने क्या बोला था, टेन्योर पढ़ लो, स्कीम का अमाउंट पढ़ लो दोस्तों। उसके अलावा अगर हम बात करें फुल फॉर्म पढ़ लो, कब ये लॉन्च हुआ, कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में लॉन्च हुआ, ये सारे पॉइंट आपको याद होने चाहिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट, एक मिनट दीजिएगा मुझे, आप घंटे बाद आए।
ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हुआ देख लीजिए यहाँ पे। <coughs> देखो तो यहाँ पे आपने तीन स्टेप पढ़ा है, न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, ठीक है, इसरो की हम बात कर रहे हैं, जी सेट ट्वेंटी, जी एस एन टू, ये नाम याद रखना दोस्तों, ठीक है, G set N two, Falcon nine rocket है आपका, और स्पेस एक्स पहला पॉइंट तो सही है इसमें, हाँ पहली पार्टनरशिप दोस्तों है। G sat N two weighing four seven double zero K G, ये तो सारा पॉइंट सही है मेरे ख्याल से, all A B C and right answer दोस्तों, सारे पॉइंट यहाँ पे सही है दोस्तों। एक बार देख लो पूरे पॉइंट को ध्यान से। तो न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, इसके बारे में जान लो दोस्तों। देखो सो गाइस आपको पता है कि इसरो जो है अब ये कमर्शियल काम भी कर रहा है for the other other country as well as for the private sector. तो गाइस जैसे प्राइवेट सेक्टर होता है ना, इनके भी अपने कुछ नीड्स होते हैं। जैसे गाइस आपको याद होगा टाटा, टाटा प्ले जो कंपनी है, इसने अपना सैटेलाइट लॉन्च करवाया था, अपने रिक्वायरमेंट्स बनवाया था। तो न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड क्या है, ये कमर्शियल आर्म है, मतलब जो भी बिजनेस की बात होगी इसरो की वो ये करेगी दोस्तों। हाँ, तो न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में ही है। तो गाइस इसने क्या किया, इसने दोस्तों इससे आ, मतलब कि स्पेस एक्स एग्रीमेंट किया था, ठीक है, और अपना जी सेट ट्वेंटी मतलब कि जी सेट एन टू नाम का जो सैटेलाइट है वो फाल्कन नाइन रॉकेट से लॉन्च करवाया। तो सारे पॉइंट सही है हमारे, इसमें कुछ पढ़ना है आपको और देख लीजिए। इसका वेट देख लेना बेटा कितना वेट है दोस्तों, और इसकी बैंडविड्थ कितनी है, फोर्टी एट गीगाबाइट पर सेकेंड। इतना ही पढ़ना है आपको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आपसे क्या पूछा गया कि न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड की कौन सीएमडी है, स्टैटिक जी थोड़ा सा ये। सो गाइस यहाँ हमारा आंसर क्या होगा <coughs> दोस्तों, तो यहाँ हमारा आंसर क्या होगा, answer is doctor D Radhakrishnan, option number C is the right answer. हाँ, doctor D Radhakrishnan, option number क्या था, C is the right answer. आगे बढ़ते हैं भाई लोग। तो पूछा है who has authored the book संस्कृति के आयाम, release by the general V K Singh दोस्तों, ठीक है। तो अगर आप लोग ध्यान से देखिए बुक, बुक तो बुक का नाम याद रखना है, हु इज द ऑथर और किसने रिलीज किया है। तो जनरल वीके सिंह ने रिलीज किया दोस्तों इसे। हाँ, क्या हमारा आंसर बेटा होगा, आंसर हमारा हो जाएगा doctor Manorama Mishra, option number A, संस्कृति के आयाम, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर है दोस्तों, ठीक। World day of war orphan कब मनाते हैं, world day of war orphan कब मनाते हैं, ठीक है। We have five option guys. Answer हमारा बेटा क्या होगा, आंसर होगा हमारा छह जनवरी, option number E is the right answer. Six Jan, option number E दोस्तों हमारा सही आंसर होगा। What is the theme of the world day of war orphan, theme पूछा गया आपसे। थीम दोस्तों हमारा क्या इसका देखिए, तो थीम क्या है दोस्तों? थीम यहाँ पर बेटा क्या होगा? थीम होगा option number E, orphan lives matter. Option number E is the right answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई लोग, देख लो। तो 6 जनवरी को world day for war orphan, theme है ऑर्फन लाइफ मैटर, ठीक, and standing up for war affected children, पूरी थीम ये है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने देखिए, यहाँ दोस्तों हम यूएन के रिपोर्ट के बारे में बात कर रहे हैं। आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि world economic situation and prospect, ये रिपोर्ट कौन निकालता है? तो यूएन बेटा निकालती है। ठीक है, तो यूएन की रिपोर्ट है, इसमें क्या बोला गया? चार ऑप्शन आपके पास है, देखिए और अपना आंसर दीजिए। देख लो भाई लोग, how many of the above statement are correct? We have five statement, what is the answer? तो आप लोग यहाँ बोल रहे हो ए ऑप्शन, मतलब ओनली वन, तो आप बोल रहे हो ओनली वन और सही बोला आपने, गलत नहीं बोला आपने। सो गाइस क्या क्या पॉइंट है देखिए यहाँ पे क्या बोला गया दोस्तों। तो क्या बोला गया कि यूएन ने क्या किया प्रोजेक्ट कि भारत की जो ग्रोथ रेट है वो 6.2% होगी 24 में, slightly lower than 3% for the 23 दोस्तों। देख लो भाई सही है, तो 6.2 इन 24 एंड 6.5 बोला गया 23 के लिए, तो ये गलत हो गया दोस्तों हमारा, है ना। देखो तो आप लोग देख लो भाई लोग, तो 24 में 6.2 बोला गया है, 23 में 3 बोला गया दोस्तों। हाँ, फिर क्या बोला गया, भारत की GDP is estimated to reach 6.6% in 25, पूरा याद कर लो। उसके बाद साउथ एशिया की बेटा बात हुई है, तो क्या बोला गया है कि साउथ एशिया की जीडीपी जो है ये 24 में 5.2% होगी, ठीक, और 23 में 5.3% थी, ठीक है। फिर ग्लोबल की बात कर लें इन्फ्लेशन की, तो global inflation fell from 8.1% in 22, ठीक है, 5.7 इन 23 एंड दोस्तों 3.9 इन 24। एक बार ध्यान से पूरी इंफॉर्मेशन को याद कर लो, फिर से बैठे बैठे रिवाइज कर लो, ये सब पॉइंट आपके एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है। तो पहले हमने बात की है भारत की ग्रोथ रेट के बारे में, ठीक है, फिर दोस्तों हमने साउथ एशिया की बात की है, फिर हमने इन्फ्लेशन की बात की है। सारे पॉइंट याद हैं दोस्तों आप लोग को, देख लो भाई, पढ़ लो पूरी इंफॉर्मेशन। हाँ, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आपसे क्या पूछा गया, where is the headquarter of the United Nation Department of Economic and Social Affairs located दोस्तों। तो यहाँ पे हेडक्वार्टर क्या, या फिर पूछा गया, आंसर हमारा क्या होगा, देखिए स्टैटिक जी है दोस्तों। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या होगा, New York, option number D is the right answer. तो ऑप्शन नंबर डी दोस्तों हमारा सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, MD and CEO of National Investment and Infrastructure Fund Limited कौन अपॉइंट हुआ है? ये बड़ा अच्छा पॉइंट है दोस्तों, ये भी बड़ा अच्छा इंफॉर्मेशन है। यहाँ गाइस हमारा आंसर दोस्तों क्या होगा, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा Sanjeev Agarwal, option number C. Sanjeev Agarwal option number C is the right answer. ये रिप्लेस करेंगे राजीव धर को।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से आपके सामने है दोस्तों, और यहां पर हम बात कर रहे हैं एनएसओ की। और guys it is most most important news, याद होना चाहिए आपको। मैं आंसर नहीं बता रहा हूं, मैं टिक कर रहा हूं कि याद होना चाहिए पूरी इंफॉर्मेशन। एक बार देखो ध्यान से, मैं हट रहा हूं स्क्रीन से, पूरी इंफॉर्मेशन देखो। एनएसओ का फर्स्ट एडवांस एस्टीमेट आया है दोस्तों, हाँ, और इसमें क्या बोला गया है, नेशनल इनकम के बारे में बोला गया है। ठीक है, देख लीजिए। तो पहला पॉइंट तो सही है ही हमारा। तो Indian economic growth real GDP, real GDP will be 7.5% बोला है इन द फाइनेंशियल ईयर 23-24 एज कंपेयर टू 6.2 बोल दिया इन द, पढ़ दो भैया मैं क्या बोल रहा हूँ। और यहाँ दोस्तों बच्चे आप बोल रहे हो सी बोल रहे हो, ओनली 3 बोल रहे हो, या, <coughs> यानी आप लोग बोल रहे हो इसमें <coughs> तीन स्टेटमेंट ठीक है, एक बार देख लेते हैं। ठीक है, तो इसमें तीन स्टेटमेंट ठीक है, एक गलत है। पूरी इंफॉर्मेशन ध्यान से पढ़ लीजिए भाई। तो एनएसओ का दोस्तों अपना पहला एडवांस एस्टिमेट आ चुका है, नेशनल इनकम मतलब जीडीपी का दोस्तों, ठीक है। As per it Indian economic growth in the real GDP will 7.3% in the financial year 23-24। And ये क्या बता रहे हैं, 7.2 था इन द फाइनेंशियल ईयर 22-23 में, एक साल पहले। तो 7.2 से 7.3 दोस्तों हो रहा है, ये देख लीजिएगा। फिर क्या बोला गया, nominal terms the projected GDP growth for the India is 8.9%, हाँ, आ, और 16.1% रिकॉर्ड इन द फाइनेंशियल ईयर 22-23 दोस्तों। मैंने आपको बोला था ना कि what is difference between real GDP and nominal GDP. तो जो नॉमिनल जीडीपी है दोस्तों ये इन्फ्लेशन भी काउंट कर लेता है, दैट्स वाई इसकी जीडीपी हमेशा आपको ज्यादा मिलेगी। तो क्या बोला गया पिछले साल 6.1%, इस साल 8.9% दोस्तों। और फिर क्या बोला गया था दोस्तों, तो रियल जीडीपी अगर हम अमाउंट की बात कर ले कितना है, 171.719 लाख करोड़ दोस्तों, ठीक, जो कि प्रोविजनल एस्टिमेट कितना बोला गया था, 160.06 लाख करोड़ बोला गया था। इसको देख लीजिएगा पूरा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, इसमें भी तीन स्टेटमेंट हैं और आपको सही आंसर चूज करना है। What is the right answer दोस्तों। IBRD has priced the 5-year sustainable development bond in the Great Britain pound, raised 1.8 billion GBP from investor. The bond will mature 2nd October 27 दोस्तों। यहाँ गाइस हमारा आंसर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हमारा आंसर दोस्तों हो जाएगा ओनली बी, केवल बी पॉइंट हमारा सही है, मतलब ए पॉइंट और सी पॉइंट हमारा गड़बड़ है दोस्तों। गड़बड़ क्या है देखिए यहाँ पे, तो वर्ल्ड बैंक का जो पार्ट है आईबीआरडी दोस्तों, हाँ, तो इसने 5 साल का सस्टेनेबल डेवलपमेंट बॉन्ड लॉन्च किया था दोस्तों, कितने में, 1.5 बिलियन ग्रेट ब्रिटेन पाउंड में, न कि 1.8, तो 1.5 है दोस्तों ये। लास्ट पॉइंट है the bond will mature on 2 October 28 दोस्तों, ना कि 27 दिया था ना शायद, हाँ 28। तो इस पॉइंट को पढ़ लीजिएगा, अच्छा पॉइंट है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट, क्या बोला गया, Who is the MD and CFO पूछा है, मतलब chief financial officer of World Bank. तो ये भारत की है Anshula Kant, option number C is the right answer दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कौन अपॉइंट हुआ है? Executive director of the SEBI दोस्तों। हाँ, सेबी के बोर्ड, सेबी ने किसे अपॉइंट किया? तो सेबी ने अपना एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर किसे अपॉइंट किया, ये दोस्तों आपसे पूछा गया। यहाँ का इस हमारा आंसर क्या होगा देखिए और बताइए। We have five option. So guys यहाँ हमारा आंसर क्या बेटा होगा? आंसर होगा हमारा गोविंद जी कर दो, G Ram Mohan Rao, G Ram Mohan Rao, option number C is the right answer दोस्तों। ठीक है, at which place Canara Bank opened its new data and analytics centre? तो कैनरा बैंक अपना नया डेटा और एनालिटिक्स सेंटर कहां पर खोलेगा, ये आपसे पूछा गया। We have five option, answer हमारा क्या होगा दोस्तों? Answer is Bengaluru, option number E is the right answer दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। What is the tagline of Canara Bank? ये स्टैटिक जी है दोस्तों। तो कैनरा बैंक की टैगलाइन क्या है दोस्तों? टैगलाइन है together we can, option number A is the right answer. सबसे सिंपल टैगलाइन है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई लोग। अच्छा, तो किस आईआईटी ने एग्रीमेंट साइन किया है दोस्तों विद आर्सेलर मित्तल के साथ? क्यों बेटा? क्योंकि हाइपरलूम टेक्नोलॉजी पर काम करना है। एक्चुअली आईआईटी, जो आईआईटी आप बताओगे उसकी टीम है आविष्कार हाइपरलूम, इस पर काम कर रहा है, तो इस पर आर्सेलर मित्तल भी लग गया है दोस्तों। आंसर हमारा क्या होगा? सो गाइस यहाँ हमारा आंसर क्या है? Answer is IIT Madras, option number D. IIT Madras, IIT Madras का आविष्कार हाइपरलूम और दोस्तों आर्सेलर मित्तल के बीच में एग्रीमेंट हुआ था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई लोग। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन के ध्यान से देखना, गवर्नमेंट स्कीम पर क्वेश्चन है दोस्तों। गवर्नमेंट स्कीम पर क्वेश्चन इस बार एग्जाम में होता है हमारे, ध्यान से पढ़िए। वी हैव थ्री स्टेटमेंट, आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट ठीक है इसमें। बत्तीस सौ इलेक्ट्रिक बस की बात हो रही है, first batch under the PM e bus Seva, ठीक है, include hundred low floor buses. The the scheme of the ministry, ये स्कीम किसकी है? Ministry of housing urban affairs की है। टोटल दस हजार ई बस खरीदना है दोस्तों, इसमें बोला जा रहा है। Tender is manage by the Convergence Energy Service Limited. दोस्तों यहाँ बेटा हमारा आंसर क्या होगा? Answer both B and C, यानी बी पॉइंट हमारा सही दोस्तों, सी पॉइंट हमारा सही, गड़बड़ी एक पॉइंट में। गड़बड़ क्या है दोस्तों, यहां पर देखिए तो टोटल बेटा छत्तीस सौ बस, पहले समझ लो, पहले न्यूज समझ लो। देखो तो प्रधानमंत्री ई बस सेवा जो स्कीम है उसमें दस हजार इलेक्ट्रॉनिक बसों को शामिल किया जाएगा। अगर मैं गलत नहीं हूं तो दो हजार सैंतीस तक ये स्कीम चलेगी, थर्टी सेवन तक। तो दस हजार इलेक्ट्रॉनिक बस का पहला बैच हम बात कर रहे हैं, तो छत्तीस सौ ई बस है दोस्तों, जिसमें सौ आपकी लो फ्लोर बसें होंगी। यही पॉइंट है हमारा बस। हाँ, बाकी सारे पॉइंट सही हैं, याद कर लेना भाई लोग। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। हाँ देखो ना क्वेश्चन आ गया। तो पीएम ई बस सेवा स्कीम है दोस्तों, तो इसमें ये स्कीम जो है कब तक चलेगी ये आपसे पूछा गया।
तो यहाँ दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा? आंसर होगा हमारा 37, option number is the right answer. देख लो भाई लोग, ठीक है, तो आपको बेटा ध्यान देना है कि 10,000 इलेक्ट्रिक बसेस की बात हो रही है, 169 सिटीज की बात हो रही है। हाँ, ये स्कीम कब तक चलेगी? 2037। टोटल कॉस्ट है बेटा 57,613 करोड़ रुपए का, 57,613 करोड़, जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का होगा 20,000 करोड़ रुपए, बाकी सब स्टेट लगाएगी दोस्तों। ये सब पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। हाँ, आगे बढ़ते हैं, चलिए क्वेश्चन नंबर 13 की दोस्तों बात करेंगे। आपके सामने चार स्टेटमेंट फिर से हैं और यहाँ पर बताना कि कितने स्टेटमेंट ठीक है इसमें दोस्तों। ओम बिरला जी की बात हो रही है, इन्होंने लॉन्च किया है पंचायत से पार्लियामेंट तक programme for the women in the Panchayati Raj institution and urban local body. ठीक है, तो ये जो आपका है organise by the National Commission for Women, collaboration with the Institute of Constitutional and Parliamentary Studies. ठीक है, इट विल टेक अराउंड 300 इलेक्टेड वुमेन। यही गलत हो गया मेरे ख्याल से। हाँ, the purpose of this act to reserve one fourth of one third, नहीं दो ही, हाँ ठीक है दोस्तों। तो यहाँ बेटा हमारा आंसर क्या होगा? ओनली टू। इसमें दो स्टेटमेंट ठीक है दोस्तों, दो गलत है। पहला पॉइंट और दूसरा पॉइंट एकदम सही है दोस्तों। पंचायत से पार्लियामेंट तक याद रखना, ये एक प्रोग्राम हुआ था, एक ट्रेनिंग सेशन हुआ था under the ministry of Panchayati Raj दोस्तों। हाँ, कहाँ बेटा? पार्लियामेंट में हुआ था, organise by the National Commission for Women, सही है पॉइंट हमारा, और in collaboration with Institute of Constitutional and Parliamentary Studies, ये देख लीजिए। ठीक, यहाँ दोस्तों 500 महिलाएँ थी मेरे ख्याल से ना, एक बार देख लेते हैं। 500 महिलाओं को चुना गया था बेटा इसमें, और ये 1/3 है ना पार्लियामेंट में जितने सीट हैं, तो महिलाओं को जो आरक्षण मिला है 1/3 का मिला है ना दोस्तों, 1/3 का, तो देख लीजिएगा भाई। हाँ चलो भाई आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। अच्छा, भारत का पहला healthy and the hygiene food street inaugurate by the our health minister, है ना। तो दोस्तों क्या इसका नाम है ये आपसे पूछा गया। उज्जैन महाकाल की नगरी में दोस्तों से किया गया। तो गाइस यहाँ हमारा आंसर क्या होगा? आंसर हमारा हो जाएगा Prasadam, option number D is the right answer, Prasadam, option number D. ठीक है, इस उज्जैन में ये लॉन्च किया गया। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, और देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या हमारे पास। कौन से देश ने ऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया कि स्नो लेपर्ड जो है वो नेशनल सिंबल इनका होगा दोस्तों? क्या बेटा हमारा आंसर है? देखिए ये भी आपको पढ़ाया गया। What is the right answer? तो गाइस हमारा आंसर क्या होगा? Answer is Kyrgyzstan, option number C. Kyrgyzstan, option number C is the right answer. ठीक दोस्तों, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट देखिए। What is the currency of Kyrgyzstan? तो किर्गिस्तान करेंसी क्या है दोस्तों, ये आपसे पूछा गया, आंसर सोम होगा, option number C is the right answer. ठीक है, आगे बढ़िए भाई लोग। देखो तो इसमें से वो कौन सी महिला है जो फास्टेस्ट महिला बन गई है? ठीक, ski solo across the Antarctica covering 1113 kilometre in 31 days 13 hour and 19 minute दोस्तों। 1113 किलोमीटर 31 दिन में 13 घंटे में 19 मिनट में दोस्तों। हमारा आंसर क्या होगा?
Answer is Harpreet Chandi, option number B दोस्तों। ये ब्रिटेन की रहने वाली हैं, वहां की डॉक्टर हैं आर्मी में। तो ब्रिटिश सिख आर्मी मेडिक मतलब डॉक्टर हरप्रीत चांदी दोस्तों। हाँ, तो भैया इन्हें पोलर प्रीत भी बोलते हैं। तो इन्होंने अंटार्कटिका में स्की करके सोलो यात्रा की और पूरी दूरी 1123 किलोमीटर को 31 डेज में, 13 आवर में और 19 मिनट में पूरा किया दोस्तों। ठीक है, तो प्रीवियसली किसका ब्रेक किया रिकॉर्ड, तो ये सब यहाँ पे लिखा हुआ पढ़ लेना आप लोग पीडीएफ में। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो एटी फर्स्ट गोल्डन ग्लोब अवार्ड, ठीक है, ये दोस्तों कहां पर हुआ? कैलिफोर्निया यूएसए में हुआ। यानी एडिशन इक्यासीवां है दोस्तों। हाँ, इक्यासीवां एडिशन है गोल्डन ग्लोब का। तो which of the following pair is are match correctly, बताइए जरा। मैंने तो दिया था आप लोगों को पीडीएफ पढ़ने के लिए और मैंने बोला था ये क्वेश्चन पढ़ लेना अपने से। हाँ, ये सब क्वेश्चन बताइए भाई लोग, आंसर हमारा क्या होगा यहाँ पे? सो गाइस यहाँ हमारा आंसर क्या है देख लीजिए, answer is both A and B, यानी ए पॉइंट हमारा सही है, बी पॉइंट हमारा सही, गलती सी पॉइंट में। यानी best film drama Oppen Oppenheimer, best actress drama Lily Gladstone. तो यहाँ पे गलत क्या है दोस्तों देख लीजिए यहाँ पे, तो सक्सेशन को मिला है best TV drama, best TV series drama दोस्तों, इसे याद कर लीजिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से, एटी फर्स्ट गोल्डन ग्लोब अवार्ड कहाँ पे हुआ? कैलिफोर्निया में हुआ। तो बताइए which of the following pair is match correctly, best actor, best director और बेस्ट फिल्म, म्यूजिक और कॉमेडी। यहां दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा? Our answer is, our answer is option number, कहाँ चले गए भाई? हाँ, ऑप्शन नंबर फाइव, सारे सही हैं दोस्तों, सारे सही हैं, ये सब याद कर लेना। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ये लिस्ट यहां पर दी हुई है पीडीएफ में आपके सामने। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। तो क्या बोला गया है, who has inaugurated the first edition of the meeting of the Inland Waterway Development Council दोस्तों। पहला एडिशन कहां पर हुआ? कोलकाता में। इनलैंड वाटर डेवलपमेंट काउंसिल का किसने इसको लीड किया, आपसे पूछा गया। तो इसकी इंफॉर्मेशन हम बाद में आपको पढ़ाए भी थे ना। Answer is Sarbananda Sonowal, option number D is the right answer दोस्तों। तो ध्यान से मेरी बात पूरा पढ़ लो। इनलैंड वाटरवे डेवलपमेंट काउंसिल का पहला मीटिंग कोलकाता में दोस्तों हुआ, ठीक है, याद रखना। आगे बढ़ते हैं भाई लोग। भारत का पहला anti stress wearable launch by the Global Space Technology Limited. किसने लॉन्च किया है? Global space technologies limited, Bharat का पहला एंटी स्ट्रेस वियरेबल दोस्तों। आंसर हमारा क्या होगा? या दोस्तों आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर वन गोरोगा, option number A is the right answer, गोरोगा दोस्तों, भारत का पहला एंटी स्ट्रेस वियरेबल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई।
A total of how many product of West Bengal and Odisha have got GI tag recently? अभी रिसेंटली में दोस्तों तो कितने प्रोडक्ट हैं फ्रॉम द कोलकाता? तीन थे ना, तीन साड़ियां थी, और फ्रॉम द ओडिशा सात सात थे, तो टोटल मिलाकर दस मेरे ख्याल से होंगे। Option number is the right answer. देख लो भाई, तो तीन आपकी साड़ियां थी कोलकाता से, आपकी साड़ियां नहीं मतलब वहां की साड़ियां हैं, ठीक है बॉयस, यहां देखो भाई, और एक दो तीन चार पांच छह सात, सेवन आपके प्रोडक्ट हैं फ्रॉम द ओडिशा, तो ये आपके सामने है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपके सामने guys, what is the right answer देखिए। तो which of the following statement is are correct? तीन स्टेटमेंट हमारे पास हैं। Sheikh Hasina has been elected fifth term as the prime minister of Bangladesh, सही है। She was elected as the PM of Bangladesh from the first time in 1996 हो जाएगा ना बेटा लोग, ये पॉइंट हमारा गलत हो गया। तो she was elected the PM Bangladesh in 8, 14 and 18, आठ, हाँ ये सही है, यानी हमारा होगा ए एंड सी पॉइंट हमारा होगा, option number three is the right answer. बाकी सारे पॉइंट तो हैं ही दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़े भाई लोग, चलिए अब दोस्तों हम क्या बात करेंगे, नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे आपसे। तो रेलवे बोर्ड में सेक्रेटरी कौन बना है, रेलवे बोर्ड में सेक्रेटरी कौन बना, ये आपसे पूछा गया। दोस्तों भूलना नहीं, कल शाम को छह बजे हमारी क्लास है, कल शाम से स्टार्ट हो रही है State Bank of India clerical और यूआईसी के लिए। हाँ तो गाइस हमारा आंसर क्या है, Aruna Nair, option number A is the right answer दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने फिर से देखिए, तो एडीबी ने भी दोस्तों बॉन्ड अपने लॉन्च किए हैं, है ना, और जो इनके बॉन्ड है three billion with maturity of three year सही है, एंड फाइव बिलियन नहीं, यहाँ पे टू बिलियन होगा, and two billion with a maturity of ten year, total five billion dollar दोस्तों, हमें याद है ना। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने टोटल पांच बिलियन डॉलर का उधार दोस्तों लिया था बॉन्ड से। एक बॉन्ड था तीन साल का, तीन थ्री बिलियन का, एक बॉन्ड था दो बिलियन का। जो तीन बिलियन था बेटा उसकी मेच्योरिटी तीन साल थी, और जो दो बिलियन था उसकी मेच्योरिटी दस साल थी दोस्तों, ठीक। अब the three year bond will be maturing on the twelve January twenty eight, ये सही है, और ये ये गलत है दोस्तों, नहीं ये ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, ये भी गलत हो गया सॉरी, और ये टू जीरो थ्री फोर दोस्तों हो जाएगा, ये भी गलत हो गया हमारा। Answer is none of these दोस्तों। तो भाई देख लो बेटा आप लोग, तो एशियन डेवलपमेंट बेटा टोटल पांच बिलियन का बॉन्ड लॉन्च कर रहा है, थ्री बिलियन डॉलर का मैच्योरिटी तीन साल दोस्तों, और दो बिलियन का मैच्योरिटी दस साल जो मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है। मैच्योरिटी देख लो भैया, एक आपका तीन साल वाला ट्वेंटी सेवन में और एक आपका दस साल वाला थर्टी फोर में मैच्योर हो रहा है, आपके सामने आंसर है, ठीक है। इस आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है? Who has been appointed as the chief of the material Indian Navy दोस्तों? Chief of the material Indian Navy पूछा गया। We have five option. Answer दोस्तों हमारा क्या होगा बताइए answer, what is the right answer दोस्तों? तो यहाँ पे हमारा आंसर दोस्तों क्या होगा? Our answer is option number C, vice admiral Kiran Deshmukh. Vice admiral Kiran Deshmukh, option number C is the right answer. ठीक दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है गाइज, और काफी ये इंपॉर्टेंट न्यूज है, ध्यान से देखिए, मैंने पढ़ाया आपको। देखिए तीन है स्टेटमेंट। तो इरडा ने रिमूव कर दिया requirement of case to case approval of investment in the infrastructure डेब्ट फंड। हाँ, तो पहला पॉइंट तो सही है दोस्तों हमारा। हाँ, the investment should be in line with the note three regulation nine of IRDA investment regulation 2016 बेटा यहां पर हो जाएगा, इसलिए ये पॉइंट हमारा गलत दोस्तों हो गया था। The minimum rating of double A और इट्स इक्विवेलेंट, हाँ ये हमारा सही है दोस्तों, फिर डबल ए वाला पॉइंट सही है हमारा, यानी answer should be A N C, A N C option number three, देख लें बेटा आप लोग, सही है। तो सारे पॉइंट सही हैं। पहला पॉइंट अब देखिए सही है दोस्तों, दूसरे पॉइंट में बस आपको ध्यान देना था कि note three of the regulation nine of IRDA investment regulation sixteen में आया था। डबल ए रेटिंग वाला पॉइंट तो सही है ये दोस्तों हमारा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Reserve Bank of India announce the that which payment bank had applied for a small finance bank licence. दोस्तों यहां हमारा राइट आंसर क्या देखिए फटाफट बताइए, what is the right answer दोस्तों? यहां हमारा आंसर क्या होगा? Fino payment bank, option number D. Fino payment bank का जो हेडक्वार्टर है वो, वो मुंबई में है। Option number D is the right answer दोस्तों, ठीक है। तो किस हिसाब से देख लो भाई, तो guidelines for on tap licensing of small finance bank, ये दोस्तों कब आया था? ये आया था आपसे उन्नीस में आया था, उसके हिसाब से लाइसेंस दिया जाएगा, दिया जाएगा, अभी दिया नहीं गया दोस्तों। तो एक पॉइंट याद कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग। Who is the chairman of the Fino payment bank दोस्तों? तो इसका आंसर क्या देख लीजिए, answer is Rajat Kumar Jain, option number A is the right answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, चलिए आपके सामने है, ध्यान से देखिए। इंडिया ने सऊदी अरेबिया ने अभी एक एग्रीमेंट किया था। आजकल काफी वो मामला तूल पकड़ रहा है, आजकल मतलब वो मामला बड़ा तूल पकड़ रहा है, हमारे देश में नहीं, पाकिस्तान और जैसे जो जाहिल मुल्क है वहां पर है ना, कि कोई कैसे कोई महिला चली गई वहां तक चली गई, तो बड़ा फालतू बातें हैं। फिलहाल मुद्दे पर हम आते हैं। तो आप देख लो ये न्यूज चल रही है ना, तो one lakh seventy five thousand twenty five जो हज यात्री हैं उनके लिए एग्रीमेंट हुआ। तो कहां पर हुआ ये पूछा गया। Answer is Jeddah, option number D is the right answer. Number याद रखना दोस्तों, ये नंबर हाँ जरूर से याद रखना, आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन बनेंगे दोस्तों, ठीक। अगर हम प्राइवेट ऑपरेटर्स की बात करें तो देखो यहाँ पे तो one seven five zero two five हज यात्री, जिसमें से वन चालीस मतलब एक चालीस बीस, ठीक है, seat reserve for the pilgrim, और पैंतीस हजार पांच जो लोग हैं बेटा वो प्राइवेट ऑपरेटर थ्रू आएंगे। तो ये पॉइंट है पूरा हमारे पास, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने देखिए क्या लिखा हुआ है।
अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। तो भारत सरकार ने एक न्यू सोलर स्कीम लॉन्च की है for the particularly vulnerable tribal group के लिए अंडर द प्रधानमंत्री जयंती आदिवासी महाअभियान न्याय महाअभियान योजना दोस्तों, पीएम जनमन, ठीक है। तो आप लोगों ने वहां पे ये भैया बोल बोल रहा हूं, ये महा महाअभियान है, क्लास की तरह गलती मत कीजिएगा, हाँ महाअभियान है दोस्तों। चलो तो क्या बोला गया स्कीम में, आपके मल्टीपर्पज सेंटर जो है तो 1500 में तो थोड़ा 1500 में लाइट दी जाएगी, तो इसलिए गलत हो गया हमारा, ठीक है। द टोटल फाइनेंशियल आउटले ये सही है दोस्तों हमारा। It will disburse over three year starting with rupees twenty crore, अच्छा पहले फेज में, ठीक है। 255 करोड़ दूसरे फेज में, हाँ ये तो सही है, ये पॉइंट हमारा, यानी ये सही है, ये सही है और ये सही है, मतलब कि हमारा तीन सही है, ओनली थ्री दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी है ना भाई लोग। तो ऑप्शन नंबर थ्री हमारा सही आंसर बेटा हो जाएगा। देख लो भाई लोग यहाँ पर, ठीक है, पूरी स्कीम पढ़ाई थी क्लास में मैंने आपको। आगे बढ़ते हैं, देखिए दोस्तों फिर क्या पूछा गया, तो भाई पांच सौ पंद्रह करोड़ रुपए इसका फंड है, तो out of rupees five one five crore the government plan to use how much crore rupee for the electrification of house in tribal area दोस्तों। तो बेटा मैंने आपको पढ़ाया था कि 515 में से दोस्तों क्या बेटा होगा, 15 करोड़ रुपए जो है ये आपके 1500 जो सेंटर है उनके लिए होगा, और दोस्तों जो आपका 500 बेटा करोड़ रुपए है उसमें एक लाख वन लाख जो दोस्तों परिवार होंगे उनके घरों में बिजली जाएगी बेटा कितनी, पॉइंट थ्री किलो वाट की आपको दिया जाएगा ना, सिर्फ वो देख लेना है। हाँ चलो गाइस, पॉइंट थ्री का ये करीब पचास हजार रुपए के करीब पड़ता है जो गवर्नमेंट देगी। ठीक दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट, यहां मैंने सारा पॉइंट लिख दिया दोस्तों। हाँ चलिए क्या पूछा गया, in which year was the Pradhanmantri Janjati Adivasi Nyay Yojana launch, ये कौन सा साल था जिसमें लॉन्च हुआ? What is the right answer दोस्तों? तो यहाँ बेटा हमारा आंसर क्या होगा, आंसर होगा हमारा 2023, option number is the right answer, 2023। तो यहाँ पे पूरा कुछ लिखा गया है, इसको ध्यान से पढ़ लेना फिर से एक बार। प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान योजना 2023 में बेटा ये लॉन्च हुआ है। टोटल बजट आउटले देख लीजिए आपके सामने है चौबीस हजार एक सौ चार करोड़ रुपए दोस्तों, जिसमें सेंट्रल का शेयर है पंद्रह हजार तीन सौ छत्तीस करोड़ रुपए दोस्तों। हाँ बाकी स्टेट का है, ये पढ़ना है। 75 communities located in 18 state and the UT of Andaman Nicobar island, ये सब पूरा पढ़ लीजिएगा बेटा। हाँ आगे बढ़ते हैं दोस्तों, चलिए नेक्स्ट पॉइंट, क्वेश्चन नंबर 12। यहां पर हम बात करेंगे ओएनजीसी को, जो अभी कृष्णा गोदावरी बेसिन में तेल मिला उस पर बेटा हम बात करेंगे, ठीक है। बताइए।
तो ओएनजीसी ने स्टार्ट कर दिया प्रोडक्शन अपना कृष्णा गोदावरी बेसिन बे ऑफ बंगाल, सही पॉइंट है हमारा। Cluster two project in the KG D W ninety two block and will, हाँ ये भी सही है दोस्तों हमारा। Production is affected to 45,000 barrel per day, पैंतालीस हजार बैरल पर डे सही है। And 10 million standard cubic metre per day of gas, ये भी सही दोस्तों हमारा, ठीक है। It is situated offshore the Godavari river, और सारे पॉइंट सही है दोस्तों इसके हमारे। 35 kilometre off the coast of Andhra Pradesh in water depth ranging from the 300 से 3200 मीटर, सारे पॉइंट दोस्तों हमारे सही है, मैंने देख लिया, तो सारे पॉइंट यहाँ पे तो सही है हमारे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब गाइस हम बात करेंगे नेक्स्ट नंबर, नेक्स्ट क्वेश्चन की, देख लीजिए। तो आपसे who is the chairman of the ONGC, तो ओएनजीसी के चेयरमैन कौन बेटा, ये आपसे पूछा गया है। Answer is option number A Sunil Singh, अरे अरुण कुमार, ये Arun Kumar Singh, option number B is the right answer. Arun Kumar Singh, not Sunil Singh, option number B is the right answer. चलो कोई बात नहीं, हमसे भी गलतियां हो जाती हैं, ठीक है गाइस, आगे बढ़े दोस्तों, अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। अच्छा ये भी अच्छा क्वेश्चन दोस्तों है, काफी डीप में हम बात कर रहे हैं। तो which of the following statement is are correct, we have three statement, देखिए ध्यान से। आउट ऑफ द पैंसठ हजार पांच सौ छप्पन kilometre of the broad gauge, मतलब रेल की बात हो रही, इकसठ हजार पांच सौ आठ ये किलोमीटर और इत-, ये पूरा है, इतना हो चुका है, मतलब 93.83% has been electrified by the ministry करिए, ठीक है भाई। During the calendar year Indian Railway has achieved 6577 route kilometre, ये भी सही हो गया पॉइंट हमारा, तीसरा सही होगा, तो इसमें भी ऑल होगा दोस्तों, option number 4 is right answer, बिल्कुल सही दोस्तों, ध्यान से पढ़ लेना। टोटल हमारे देश में पैंसठ हजार पांच सौ छप्पन किलोमीटर का ब्रॉडगेज है, जिसमें गाइस इकसठ हजार पांच सौ आठ किलोमीटर इलेक्ट्रीफाई हम कर चुके हैं, मतलब 93.83%। केवल तेईस तेईस की बात करें तो हमने 6577 किलोमीटर जो रूट है उसे इलेक्ट्रीफाई किया दोस्तों। हाँ ये सब याद कर लेना। चलो आगे बढ़ते हैं। Which Italian branch based in Florence and received the title world most admired wine? अच्छा, तो world most admired wine brand दोस्तों, यहाँ बेटा हमारा आंसर क्या है, यहाँ पे हमारा आंसर है Antinori, option number C is the right answer, Antinori option number C, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, चलिए। जर्मनी टीम ने जीता है यूनाइटेड कप 24, ठीक है, बाय विच टीम? अच्छा ठीक है, तो बेटा यूनाइटेड कप 24 की बात कर रहे हैं, टेनिस का टूर्नामेंट है, सिडनी ऑस्ट्रेलिया में हुआ दोस्तों। जर्मनी जीती है बेटा हरा के पोलैंड को, option number E should be right answer, जी हाँ बिल्कुल सही आंसर है। तो जर्मनी ने जीता है दोस्तों ये, तो याद रखिएगा। और कौन हारा है? पोलैंड फाइनल में हारा है दोस्तों, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ देखिए, तो Germany win the cup of, ठीक है, which of the following pair is are match correctly दोस्तों। तो man single, women single and mix double. यहाँ दोस्तों हमारा आंसर बेटा क्या होगा? तो man single won by the Alexander Zverev, Germany से है, बिल्कुल सही दोस्तों। Women single won by the Iga Swiatek, लेकिन बेटा ये पोलैंड से बिलोंग करती हैं, इसलिए ये पॉइंट हमारा गलत हो गया दोस्तों।
ठीक, mix double won by the Alexander Zverev and Laura Siegemund, तो ये हमारा पॉइंट सही जर्मनी की है, दो एक सीता भी है दोस्तों। तो बेटा हमारा आंसर क्या हो जाएगा, मतलब ए एंड सी, मतलब option number four is the right answer. Option number four दोस्तों हमारा सही आंसर है। हाँ आगे बढ़ते हैं, seventy fifth creative art Emmy award की दोस्तों हम बात कर रहे हैं। हाँ ये नेटफ्लिक्स डॉक्यूमेंट्री थी हमारी, कौन सी बेटा, क्या नाम था, working what we do all day the middle. तो इस, इसके लिए अवार्ड मिला दोस्तों किसको, बराक ओबामा को। Option number A is the right answer. इन्हें ऑलरेडी 2022 में भी अवार्ड मिल चुका है, नेशनल पार्क के लिए कुछ था, मैं दिखा देता हूं आपको। देखो ये our great national park a world of wonder, ये 22 के लिए अवार्ड मिला था। अभी हम 23 की बात कर रहे हैं दोस्तों। ठीक है गाइस, आगे बढ़ते हैं। Next point, non aligned movement summit की दोस्तों बात करें, क्या ये 17 समिट था, क्या ये कंपाला युगांडा में दोस्तों हुआ, और क्या भारत को लीड किया हमारे देश मंत्री ने, क्या बेटा हमारा आंसर हुआ, देखिए what is the right answer दोस्तों। सो गाइस यहाँ बेटा हमारा आंसर क्या होगा, हमारा आंसर हो जाएगा बोथ बी एंड सी, यानी बी पॉइंट हमारा सही है, सी पॉइंट हमारा सही है, गड़बड़ी ए पॉइंट में दोस्तों है। क्यों दोस्तों, क्योंकि ये आपका उन्नीसवां एडिशन है। तो इस बार जो नैम समिट हुआ है वो उन्नीसवां एडिशन कहां पर दोस्तों हुआ, युगांडा कंपाला में हुआ। Kampala is the capital and Bharat को लीड किया हमारे विदेश मंत्री जी ने दोस्तों देखते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई लोग। नेक्स्ट पॉइंट, प्रवासी भारतीय दिवस हम कब मनाते हैं भैया, तो हम मनाते हैं नौ तारीख को मनाते हैं। तो नौ जो है बेटा किसकी याद में, दो हज़ार तीन में हमारे देश के former prime minister late Atal Bihari Vajpayee ने शुरू किया था बेटा इसको। और ये दोस्तों उन्नीस सौ पंद्रह में महात्मा गांधी जी के वापस साउथ अफ्रीका की आने की याद में मनाते हैं बेटा, है ना। ये सारे पॉइंट ध्यान दीजिएगा, option number A is the right answer. देखो भैया उन्नीस सौ पंद्रह की बात हमने कर ली और तीन की बात हमने कर ली। हाँ दोस्तों आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पॉइंट देखिए यहाँ पे, what is the name of the initiative launch by the Assam State Transport Corporation to improve air quality in Assam cities, what is the right answer दोस्तों। हमारा आंसर बेटा क्या होगा, तो असम भारत का पहला स्टेट दोस्तों बन रहा है। आंसर इज वायु, option number E is the right answer दोस्तों। हाँ आगे बढ़ते हैं भाई लोग, नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, ये हम लास्ट करेंगे। हाँ बाकी दो दिन का आप रिवाइज कर चुके हो लास्ट रात क्लास में, पीडीएफ में दे दूंगा, ठीक है, वरना बहुत लंबी क्लास हमारी हो जाएगी, आपको भी अच्छा लगेगा नहीं। अभी छियालीस मिनट हुआ है क्या, अरे तब तो क्लास चलेगी अभी। चलो बताओ भाई। आ, पहला क्वेश्चन दोस्तों, Maharashtra has accounted for the highest share. अच्छा ओके ठीक है, एमएसएमई दोस्तों हम बात कर रहे हैं, तो अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट महाराष्ट्र में फिफ्टी परसेंट तो एमएसएमई, ठीक है चलो। तो महाराष्ट्र सबसे ज्यादा सत्रह परसेंट है दोस्तों। उसके बाद क्या बोला गया आपसे कि in India followed by the by the Tamil Nadu, यहाँ होना चाहिए तमिलनाडु दस परसेंट, और फिर यूपी होना चाहिए बेटा क्या आपका नाइन परसेंट। तो ये पॉइंट तो वहां गलत हो गया दोस्तों, ठीक है।
Maharashtra, Tamil Nadu, UP contribute to nearly 50% नहीं 40%, इसलिए ये पॉइंट भी गलत हो गया दोस्तों हमारा। फिर क्या बोला गया, the MSME sector play a vital role, ठीक है। अगर हम जीडीपी की बात करें 30% कंट्रीब्यूशन, एक्सपोर्ट में 44, ये पॉइंट हमारा सही है, मतलब ओनली सी, अ, मतलब केवल एक हमारा होना चाहिए आंसर, ऑप्शन नंबर ए दोस्तों इज द राइट आंसर। ठीक है गाइस, यहाँ पे बी लिखा हुआ है बट वो गलत है, ऑप्शन नंबर ए ही हमारा सही आंसर है। देख लीजिए आप लोग। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं भाई लोग। Who has been appointed as the Prime Minister of France? तो फ्रांस के सबसे कम एज के 34 ईयर ओल्ड के answer Gabriel Attal, option number A is the right answer दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए। ये रिप्लेस करेंगे एलिजाबेथ बॉर्न को दोस्तों, ये रिप्लेस करेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं भाई लोग। Who has been appointed as the additional secretary and director general on the defense ministry? What is our right answer दोस्तों? यहाँ बेटा हमारा आंसर क्या होगा? यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा option number C, Sameer Kumar Sinha. Option number C is the right answer, Sameer Kumar Sinha दोस्तों। हाँ आगे बढ़ते हैं। इंद्रमणि पांडे जो हैं ये कौन से नंबर के बने हैं दोस्तों? एसडी मतलब सेक्रेटरी जनरल ऑफ द बिम्स्टेक। क्या हमारा बेटा आंसर है? सेक्रेटरी जनरल ऑफ बिम्स्टेक कौन से नंबर के बने हैं? इंद्रमणि पांडे। यहाँ दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा? चौथा, option number B is the right answer. ये तेंजिन लेकफेल को रिप्लेस करेंगे, भूटान के थे दोस्तों ये। हाँ आगे बढ़ते हैं। लिखा इनमें से कौन सा मेंबर नहीं है बिम्स्टेक का दोस्तों? इनमें कौन सा मेंबर नहीं है? वी हैव 5 ऑप्शन दोस्तों। आंसर हमारा हो जाएगा Maldives, option number E. Total इसमें 7 देश हैं, इंडिया है, भूटान है, बांग्लादेश है, म्यांमार है, थाईलैंड है, नेपाल है, श्रीलंका है दोस्तों। ठीक है, तो मालदीव इसका मेंबर नहीं है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग। आपसे क्या पूछा गया है? वर्ल्ड बैंक ने अभी भारत की ग्रोथ रेट को फाइनेंशियल ईयर 24-25 के लिए, 24-25 के लिए कितना बोला है ये आपसे पूछा गया है, मतलब जो आगे आने वाला फाइनेंशियल ईयर हमारा है। आंसर इज 6.4%, 6.4%, option number C is the right answer दोस्तों। एक बार आप देख लीजिए, तो 6.4% फॉर द फाइनेंशियल ईयर 24-25 और 6.5% इन द फाइनेंशियल ईयर 2025-26, जो कि 2 साल के बाद आएगा, उसका भी इनके पास मतलब वो है, अ, टाइम मशीन। ठीक है गाइस, आगे बढ़ते हैं भाई लोग। क्वेश्चन नंबर 7, देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे है। वी हैव 3 स्टेटमेंट, हमारा आंसर क्या होगा इसमें दोस्तों? अच्छा, तो Reserve Bank of India increase the minimum capital requirement for small finance bank from 100 crore से 200 करोड़ रुपए दोस्तों।
तो इसलिए ये हमारा गलत हो गया, ठीक। And permitted payment bank to upgrade as small finance bank, ठीक है। फिर क्या बोला गया, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक जो कि अपने आप को स्मॉल फाइनेंस बैंक में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो उनको हंड्रेड सीआर में लाइसेंस मिल जाएगा to be increase to 200 crore within the five year दोस्तों होता है, पांच साल में कैपिटल बढ़ानी है, इसलिए गलत है दोस्तों ये पॉइंट हमारा। Payment bank eligible for as per guidelines can apply for small finance bank, conversion after five year, ये हमारा सही दोस्तों, मतलब ओनली सी, मतलब option number five is the right answer, ठीक है। बाकी मैंने सारे पॉइंट आपको समझा दिए इसमें दोस्तों। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों क्या देखिए यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर आठ, DGCA has cut down the maximum flight duty period from thirteen to eight, नहीं थर्टीन टू टेन आवर दोस्तों होगा ना, इसलिए हमारा गलत हो गया। और टाइमिंग बारह एम से छह एम होगी, ये तो सही है मतलब, लेकिन स्टूडेंट गलत हो गया हमारा। DGCA has also said that a pilot can do a maximum of three landing, नहीं टू लैंडिंग दोस्तों, two landing during that period, गलत हो गया हमारा। For flight have which are above fourteen hour has restricted the maximum flight time to seventeen hour and ask airline to provide at rest of the one twenty hour, एक सौ बीस hour after each flight, गलत हो गया ये भी हमारा। The rest period shall be increased by twenty-four hour होना चाहिए, तो ये हमारा गलत हो गया, मतलब सारे गलत हैं इसमें। तो गाइस हमारा बेटा आंसर क्या होगा, answer is none of these, option number E is the right answer. ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। तो which application has been launch under the national surveillance programme for aquatic animal disease, ठीक है दोस्तों, अंडर द प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना बेटा। तो गाइस हमारा बेटा आंसर क्या होगा, report fish disease, option number C is the right answer. मैंने आपको पढ़ाया हुआ, देख लीजिए दोस्तों। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। साउथ कोरिया की नेशनल जो असेंबली है इसने बिल पास किया है कि भैया कुत्तों वुत्तों को खाएगा नहीं, है ना। तो कब तक के लिए ये नियम आया दोस्तों, इसका आंसर बेटा क्या होगा, आंसर होगा 2027, option number C is the right answer. तो 2027 ऑप्शन नंबर सी दोस्तों हमारा सही आंसर है। अगर कोई पकड़ा गया दोस्तों तो तीन साल की सजा हो जाएगी, या फिर आपको थर्टी मिलियन वॉन ये देना पड़ेगा पेनाल्टी में, जो कि तेईस हजार डॉलर के बराबर दोस्तों होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। साउथ कोरिया की मुद्रा क्या, ये आपसे पूछा गया। यहाँ दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा, one, option number C is the right answer. ठीक, who has honoured with the Kuvempu Rashtriya Puraskar, भाई पांच लाख का बेटा प्राइज मनी इसका है, तो कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार बेटा किसे मिला, तो ये मिला Shri Shendu Mukhopadhyay, option number D is the right answer. Option number D दोस्तों, ये बंगाली राइटर है, नॉवेलिस्ट है दोस्तों, इन्हें मिला है कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार, पांच लाख प्राइज मनी बेटा इनकी है दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
In which year he was won the Sahitya Akademi award दोस्तों? तो इन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड कब मिला था? तो ये कब मिला बेटा? ये मिला था उन्नीस सौ नवासी में मिला था ना, ऑप्शन नंबर ई दोस्तों। देख लेते हैं एक बार, ऑप्शन नंबर ई हमारा सही आंसर। देख लो मुझे कितना याद है, और फेलोशिप 21 में मिला था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, क्वेश्चन नंबर 14 आपके सामने देखिए दोस्तों, क्या हमारा आंसर यहाँ पर होगा? मैं थोड़ा ऊपर कर दूं क्या इसे आप लोग? चौथा ऑल है, ठीक है। तो DRDO recently launch the Agram assault rifle which weight less than, Agram नहीं उग्रम दोस्तों नाम होगा इसका, होगा आंसर होगा, तो ये गलत है, उग्रम, उग्रम दोस्तों हो जाएगा, हाँ उग्रम तो गलत है। हाँ वेट लेस देन 4 केजी है तो सही है, रेंज है 500 मीटर बिल्कुल सही है, ये सही है, लेकिन पूरा गलत हो गया स्टेटमेंट इसकी वजह से। हाँ the rifle was developed by the DRDO lab Pune, सही है, in collaboration with the डीवीपा, ये भी सही है दोस्तों। हैविंग अ 20 राउंड मैगजीन दोस्तों है, 20 राउंड, इसलिए ये हमारा गलत बेटा हो गया। यानी दोस्तों कहने का मतलब केवल बी पॉइंट हमारा सही है, तो option number 2 is the right answer, ठीक। चलो भाई लोग आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? DR, who is the chairman of DRDO? तो डीआरडीओ के चेयरमैन कौन है ये आपसे बेटा पूछा गया है। आंसर बेटा हमारा क्या होगा? Samir V Kamat, option number A is the right answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 देखिए, chief of India naval staff Hari Kumar ji ने unveiled the indigenous Darshan 10 Starline drone for the Indian Navy at Adani, नहीं दर्शन है दृष्टि, तो ये नाम होगा दृष्टि बेटा हो जाएगा, गलत हो गया हमारा। दृष्टि 10 है ना स्टारलाइन ड्रोन दोस्तों। अच्छा, the Indian drone set to be injected into naval maritime operation departed, departed from Telangana Hyderabad to Porbandar, ये सही है दोस्तों हमारा। The district 10 Starliner is an advanced advanced platform boosting 36 ये सही है एंड ये भी सही है दोस्तों, बिल्कुल सही है। यानी बी और सी हमारा सही आंसर है दोस्तों, तो बी और C option number 3 is the right answer बेटा लो। हाँ चलो भाई आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट हो। At which place it the international kite festival दोस्तों बेटा हो रहा है? ये दोस्तों कहाँ हो रहा है? Ahmedabad, option number D is the right answer. बस हमें ध्यान देना नंबर्स में, तो 153 है ना, हाँ 153 international fly, kite flyer from the 55 country दोस्तों, 68 national kite flyer from the 12 state and UT दोस्तों, ये सब याद रखिएगा बेटा। हाँ आगे बढ़ते हैं। वर्ल्ड हिंदी डे बेटा हम कब मनाते हैं? तो वर्ल्ड हिंदी डे दोस्तों, तो बेटा उन्नीस सौ उनचास में पहली बार यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में हिंदी बोली गई थी बेटा, उस लिए हम मनाते हैं। कब, किस तारीख को मनाते मनाते हैं? तो हम मनाते हैं दोस्तों 10 तारीख को, ऑप्शन नंबर सी। और पहली बार 2006 में मनमोहन सिंह जी प्राइम मिनिस्टर थे, तो बेटा इन्होंने मतलब शुरुआत की थी, ठीक है, देख लीजिएगा आप लोग। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। थीम क्या है दोस्तों इस बार? तो थीम बेटा क्या थीम है? Hindi bridging traditional knowledge and AI, option number A is the right answer दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, क्या बोला गया?
वियतनाम कंपनी विनफास्ट, तो ये भारत के तमिलनाडु में तूतीकोरिन में कितना अमाउंट निवेश करे ये आपसे पूछा गया दोस्तों। यहाँ बेटा हमारा आंसर क्या होगा? आंसर इज दो billion dollar, option number B is the right answer दोस्तों। हाँ ठीक है, इस देख लेना, इस कैपेसिटी डेढ़ लाख यूनिट एक साल में दोस्तों यहाँ बन पाएगा यहाँ पे। हाँ आगे बढ़ते हैं भाई लोग, चलिए सो गाइस ये पे खत्म करें, ठीक। बाकी तो कल ही आप रिवीजन कर चुके हो, तो कैसी हमारी क्लास लगी प्लीज बताइएगा बेटा। कल से, कल से हमारी क्लास एसबीआई क्लरिकल और UIIC वाले जो बच्चे हैं उनके लिए शाम को छह बजे शुरू हो रही है दोस्तों। क्लास में आएगा, फिर आगे हम बात करते हैं आपसे। हाँ थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिए, खूब पढ़िए, आगे बढ़िए हमेशा दोस्तों। और मॉर्निंग एट ए एम पे आपका सीए क्लास होगा। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल, थैंक यू, थैंक यू।